हलो दोस्तों कैसे हो आप सभी उमीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आप किसी दोस्त के साथ डेटा है वो शेर करना चाहते हो या आपके किसी दोस्त के कोई PC के अंदर या लेपटोप के अंदर टेकनिकली आज आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे बहुत ही इजी तरीके से आपका दोस्त कितनी भी आप से दूर बैठा हूँ फिर भी आप एक PC से दूसरे PC के अंदर है वो बहुत ही easily है वो connected हो सकते हो वो भी बिना वायर के वायरलेस बस आपके लेपटोप के अंद आज जिस software की बात करने वाला हूँ उसका नाम है एनिडिस्क तो उसके जरीए हम लोग एक PC से दूसरे PC के अंदर है वो connect होंगे या तो आप डेटा भी उसके साथ share कर सकते हो और screen भी पूरी की पूरी वो share होगी यदि कोई technically problem है software की या जो भी तो आप वहीं से भी है वो ब दोस्तों ये दोर लेप्टोप आपको नजर आ रहे होंगे तो मैं इस एक लेप्टोप को दूसरे लेप्टोप से connect करूंगा बिना वायर के एनिडिस्क का software से तो इसे डेटा का transfer कैसे करेंगे वो भी माँ आपको बताऊंगा और कभी ऐसा हो जाता है कि आपको टेक्निकल आपके दोस्त की हेल्प चाहिए तो भी आप इसे वो हेल्प ले सकते हो और डेटा का भी आधान परदान कर सकते हो साथ में screen share भी कर सकते हो चलिए screen पे दोनों PC के और दोनों कुमा आपको दिखाता हूं क्या करना है दोस्तों मैं फर्स्ट PC के अंदर वो एनिडिस के software उसक इसे वाला PC है उसके अंदर भी क्या करना आप अनिडिस के software उसको इसके अपन करना है यदि मुझे कोई काम करना है इस PC से यानि जो आपको साइड में screen दिखे दी रहे इस PC से तब मैं इस PC की जो की है वो इस PC में अंदर हो डाण देंगा और यदि मुझे इस वाले में काम करना है तो उसकी की इसमें यह था तो चलिए मैं उस वाली PC को काम लेना चाहता हम इस PC के अंदर उसकी जो की है जो की क्या है 4 5 4 तो यह दे कि पहले से मैं एक बार connected था तो यह की मेरे पास आदी अब मैं इसको connected कर रहा हूं अपने दूसरे PC से तो यहां पर मेरे को accept मांद रहा है इस वाले PC के अंदर मैं यहां पर इसको चाहता हूंगा accept कर दोगा यानि permission कर दोगा तो मैंने accept कर दोगा तो जैसे ही लेखो मैंने accept किया है तो मेरे 21 PC के अंदर रहो यह डेक्स लोगो कर दोगा है अब उस वाले PC में आटोमेटिक ही हो रहा है तो में कोई नहीं हो रहा है तो यहां को कर दोगा है अब इसके अंदर आपकी तेमी सिस्टम देखे लोगों सारे के साथ आपके को सब्सक्राइब सब्सक्राइब मुझे कोई file देंगे इसके लिए मैं के अफ्सक्राइब मैं क्या है अब कर दोगतुड़ में मुझे वहां उस PC के अंदर हो रहा है तो मैं यहां से कोपी कर लोगा और इस PC में जाओंगा है यहां-पर मानलो मुझे बाइब के अंदर हो डालें गया तो मैं इसको अपको ओपन करेंगा और यहां पर एकस्ट करेंगा तो यह दीगे एजिली है यहां पर आपके अंदर हो कोपी हो परेशे आप और भी कुछ डेटा है वो मैं इस PC से पर देना चाहूं जया से मानलो कि मेरी यह वाली कोई भी तो में में यासी पूर्थ है और मां पीसी के अंदर भी जाने लाँ जाधू कोई यह दós etap और इस तरीक वह और रहे कर सकते हैं निषुम स्कते हैं कर सकते हों अब वहां से डेटा उब हाह दे सकते हूँ और दे सकते हो दोनों तरीके से ऐसलिए काम कर सकते हों तो बहुत ही सिंपल है दोस्तों और इजी तरीके से खनेक्टेड हो पाते हो और बहुत ही सिंपल तरीके से आप लिए भी दोस्तों लेख सकते हो या मालो आपका घर पर कोई PC रह गया है आपको जोसे पीसी के अंदर कुछ बेता लेना है जाथ बहुत है और तो आप अना चाहीए और बने रही है टेकनिकल दोस्त इन्डिया के साथ ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए तो दोस्तों इस परकार से आप अपने दोस्त के साथ डेटा का शेरिंग कर सकते हो डेटा का शेरिंग करने के साथ साथ आप स्क्रेन का शेरिंग भी कर सकते हो और उसके साथ साथ आपके कोई टेक्निकली प्रोब्लम हो तो इस तरीके से आप वो इजी लिए वो उसको फिक्स कर सकते हो या आपने दोस्त से करवा सकते हो तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपके लिए वीडियो helpful है आपको नॉलेज मिल रहा है तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है और आप दोस्तों यह दिए आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब है वो जरूर करें तो दोस्तों आज के लिए इतना ही आप मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई धन्यवाद जाहें